ना पिछले एक से लेकर डेढ़ साल में एक पैटर्न नोटिस किया गया है कि जब से इंडिया ने आर्टिकल 370 और 35 ए हटाया है फ्रॉम कश्मीर और दो यूनियन टेरिटरी यहाँ पर बना दी है, तो चाइना और पाकिस्तान की जो एंगेजमेंट है इन पाकिस्तान Occupied Kashmir ये बहुत ज़रा बढ़ गई है, primarily in the field of dam और hydro electricity projects. For example 14 जून 2020 को मेरी ये वीडियो आई थी जहाँ पर मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान ने एक चाइनीज स्टेट ओन्ड कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया है to construct the Diamer Bhasha dam. ये पाकिस्तान के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डैम है। इसकी कंस्ट्रक्शन 1980 से रुकी हुई है और टोटल जो कॉस्ट है इस प्रोजेक्ट की, it is over 5 billion dollars. एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपसे पूछूंगा कि जो दियामेर बाशा डैम है ये किस नदी पर बनेगा? आपकी ऑप्शंस हैं इंदस नदी, झेलम, चेनाब या फिर रावी। नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करना। सो, ये तो था दियामेर बाशा डैम जिस पर कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था एक महीने पहले। अब फिर से चाइना और पाकिस्तान ने दो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स के एग्रीमेंट पर साइन कर लिया है। एक है Azad Pattan और दूसरा कोहाला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। दोनों जो ये प्रोजेक्ट हैं ये पाकिस्तान Occupied Kashmir में है और ऑब्वियस सी बात है इंडिया ने दोनों प्रोजेक्ट्स को लेकर आपत्ति जताई है, कहा है कि ये प्रोजेक्ट इलीगल तरीके से बन रहे हैं ऑन एन ऑक्यूपाइड टेरिटरी। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा exam पर्सपेक्टिव से। It is a very important topic, so a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, go to Google Play Store, download the StudyIQ education app और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं हमारा flagship कोर्स, जिससे आप यूपीएससी की तैयारी घर बैठे या कहीं भी कर पाएंगे। इस कोर्स के लिए ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है। और StudyIQ की हर वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए make sure to subscribe to our channel and press the bell icon notification. So यहाँ पे हम प्राइमरली बात करेंगे दो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स के बारे में, Azad Pattan hydro power project और दूसरा कोहाला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। दोनों जो ये प्रोजेक्ट हैं ये आपको मिलेंगे झेलम नदी पर इन पाकिस्तान Occupied Kashmir. ये जो नदी है इसके बारे में मैं आपको बता दूं, झेलम नदी का जो ओरिजिन है ये होता है जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी से। यहाँ पर आप देख पाओगे ये है झेलम और प्राइमरली इसको ज़रा पानी मिलता है फ्रॉम अ स्प्रिंग जिसका नाम है वेरीनाग। वेरीनाग एक बहुत ही खास स्प्रिंग है। माना जाता है कि ये जो स्प्रिंग है ना इसमें पानी कभी ओवरफ्लो होता है ना पानी यहाँ पर कभी कम होता है। तो ये इस नदी का सोर्स है और फिर यहाँ से ये जाती है पाकिस्तान Occupied Kashmir में और उसके बाद ये पाकिस्तान को पानी प्रोवाइड करती है, वेरियस सिटीज़ को पानी प्रोवाइड करती है और फिर ये इंदस की एक ट्रिब्यूटरी बन जाती है और अरेबियन सी में बह जाती है। सो झेलम आप देखोगे इस रूट से यहाँ पर जा रही है पाकिस्तान में। ये जो पार्ट है पाकिस्तान का इसको ये लोग कहते हैं आज़ाद कश्मीर। जो ऊपर का पार्ट है इनके हिसाब से ये बाल्टिस्तान है। तो ये प्रॉपर आप देखेंगे लोकेशन है इस हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की। यहाँ पर है Azad Pattan hydro power project. ये ऑफ कोर्स प्रपोज किया गया है, अभी इस पर कंस्ट्रक्शन होनी बाकी है। जो इसकी कंस्ट्रक्शन है ये मोस्ट प्रॉब्ली कंप्लीट होगी बाय 2024 और 2025। और यहाँ पर आप देख पाओगे यहाँ पर होगा कोहाला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट इस एरिया के आसपास। अब आपके माइंड में क्वेश्चन होगा कि क्या ये जो दो प्रोजेक्ट हैं ये सीपैक का पार्ट है? तो बिल्कुल चाइना और पाकिस्तान के हिसाब से दोनों प्रोजेक्ट आते हैं under China Pakistan economic corridor, और दोनों प्रोजेक्ट्स में चाइना की मेन इन्वेस्टमेंट होगी। चाइना Azad Pattan हाइडल प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करेगा 1.5 बिलियन डॉलर्स, जो ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं इंडियन रुपीस में हो गए 11,000 करोड़ रुपए, और total 2.4 billion dollars in Kohala hydro power project. ये हो गए रफली करीब आप कह सकते हैं 18 से लेकर 19,000 करोड़ रुपए। और अगर हम बात करें पावर कैपेसिटी की, तो Azad Pattan की पावर कैपेसिटी होगी मैक्सिमम 700 मेगावाट, और similarly Kohala hydro power project इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी होगी 1124 मेगावाट। अब ये जो हम बिलियंस की बात कर रहे थे यहाँ पर, क्या ये लोन है? क्या ये मतलब ऑलरेडी जो हम सुन रहे हैं एक रकम है करीब 45 टू 50 बिलियन डॉलर्स, तो इसमें एडिशनल ये दो लोन आ जाएंगे? वेल, देखो, पहली बात तो सीपैक में लोन पाकिस्तान ने लिए कितने हैं ये पाकिस्तान ने किसी को बताया नहीं है। तो पाकिस्तान ने एक्चुअली चाइना से कितने लोन लिए हैं, किस इंटरेस्ट रेट पे लिए हैं, उसके बारे में पाकिस्तानी पब्लिक इवन उनके यहाँ जर्नलिस्ट को पता नहीं है। तो it is a closely guarded secret. मगर जो चेयरमैन है सीपैक अथॉरिटी के लेफ्टिनेंट जनरल असीम बाजवा, इनके हिसाब से ये लोन नहीं है। चाइना क्या कर रहा है कि इन्वेस्टमेंट कर रहा है और उसके बाद जो इन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट से रिटर्न्स आएंगी, मतलब कि इससे जो इनकम जनरेट होगी इलेक्ट्रिसिटी बेचकर, उससे चाइना अपना प्रॉफिट कमाएगा। तो ये इनके हिसाब से अभी एक्सप्लेनेशन है, बाकी ये रियलिटी है या नहीं उस पर मैं कमेंट करूंगा नहीं। बट आप अगर शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से देखो तो पाकिस्तान के लिए काफ़ी अच्छी बात है। ये जो दोनों हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं इनसे पाकिस्तान में टोटल 8000 नौकरियां आएंगी। जो लोड शेडिंग की प्रॉब्लम है पाकिस्तान में उसको भी ये इंप्रूव कर पाएंगे। मगर आप इस पूरे प्रोजेक्ट को एक इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव से देखो तो ये जो पूरा प्रोजेक्ट है ये इलीगल है, प्राइमरली क्योंकि ये एक ऐसे जगह पे बना रहे हैं जो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। और ऑब्वियसली इंडियन गवर्नमेंट ने इन दोनों एग्रीमेंट्स का क्रिटिसिज्म किया है और ये कहा है कि पहली बात तो जो सीपैक है ये इंडिया की सॉवरेनिटी को वायलेट कर रहा है। और फिर यहाँ पर यह भी बोला है कि एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी में इस टाइप की इन्वेस्टमेंट करना गलत है, क्योंकि आप अगर इंडियन पर्सपेक्टिव से देखो तो कभी भी अगर हम अरुणाचल प्रदेश में या फिर लद्दाख के किसी एरिया में हमको इन्वेस्टमेंट चाहिए, हमको अगर लोन चाहिए फ्रॉम वर्ल्ड बैंक, वो हमको मिल नहीं पाता क्योंकि चाइना हमेशा इसको ब्लॉक कर देता है। चाइना कहता है कि ये लोकेशंस डिस्प्यूटेड है तो यहाँ पर वर्ल्ड बैंक लोन डिस्ट्रीब्यूट कर नहीं सकता। वेरएज यहाँ पर जो पाकिस्तान Occupied Kashmir है, जो एक नॉन डिस्प्यूटेड एरिया है अराउंड द वर्ल्ड, वहाँ पर चाइना ओपनली इन्वेस्टमेंट कर रहा है। सो यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि क्या इंडिया इसके अगेंस्ट कुछ कर सकता है इंटरनेशनल कोर्ट में?
वेल, इसका आंसर है नहीं। मैक्सिमम हम यही कर सकते हैं कि कंडेम कर सकते हैं इसको। जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में लोग रहते हैं वो भी इसका विरोध कर रहे हैं। उनको भी पता है कि हम्बनटोटा में क्या हुआ है, किस तरीके से चाइना ने वेरियस कंट्रीज को डेट ट्रैप में फंसाया है, तो वो लोग भी डरते हैं कि इन द फ्यूचर ये एरिया चाइना के डेट ट्रैप में ना आ जाए। बाकी देखो जो ये प्रोजेक्ट है, इससे चाइना और पाकिस्तान ये मैसेज सेंड कर रहे हैं कि ये जो पाकिस्तान Occupied Kashmir है ये इनके लिए इकोनॉमिकली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जितने एग्रीमेंट्स यहाँ पर साइन करेंगे उतना इन द फ्यूचर इंडिया के लिए मुश्किल होगा ये टेरिटरी वापस अपने कंट्रोल में ले पाना। सो इसके रिस्पॉन्स पे इंडिया कर क्या सकता है? वेल, सबसे यहाँ पे अच्छा ऑप्शन ये होगा कि जो हमने रिसेंटली निर्णय लिया है कि साउथ चाइना सी में हमारी नेविगेशन बढ़ेगी, तो साउथ चाइना सी में बहुत सारे नेचुरल गैस और पेट्रोलियम के रिजर्व हैं जहाँ पर ड्रिलिंग करना चाहती हैं कंट्रीज लाइक वियतनाम, फिलीपींस और various other countries. So India finally इन सब कंट्रीज़ की हेल्प कर सकता है। ऑलरेडी ओएनजीसी विदेश ने वियतनाम के साथ मिलकर कुछ ड्रिलिंग यहाँ पर करी थी, मगर वो बहुत ही छोटे स्केल पर थी। इंडिया के लिए नीड यहाँ पर यह है कि अगर चाइना को प्रॉपर मैसेज भेजना है तो साउथ चाइना सी में ओएनजीसी और जो हमारी वेरियस और कंपनीज हैं उनको लार्ज स्केल पर ड्रिलिंग करनी होगी, और इंडिया बिल्कुल यहाँ पर कर सकता है क्योंकि यहाँ पर इंडिया, यूएस और आसियान कंट्रीज की जो नेवी है ये तीनों यहाँ पर डिप्लॉयड होंगी। सो अभी के लिए ये है एंड इस वीडियो का। Thanks for listening and as always God bless you all.